नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर anupam ghose है। मैं एक डायबिटीज़ कोच हूँ और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। तो स्वागत है आप सबका एक बार एक और वीडियो में, एक और फूड रिव्यू हम करने जा रहे हैं। आज का जो फूड रिव्यू है वो है आलू के पराठे। आप देख सकते हैं कि मेरे पास तीन आलू के पराठे हैं, एक दो तीन। इसके ऊपर हमने मक्खन ले रखा है, थोड़ा बहुत मक्खन ले रखा है। साथ ही साथ दही भी एक कटोरा ले रखा है। एक कटोरा दही में मैंने चीनी भी मिला रखा है, ठीक है। एक चम्मच चीनी हमने इसमें मिलाया है। साथ ही साथ बैगन का भरता भी है, ये देखिए बैगन का भरता है। तो आज इस प्लेट का हम रिव्यू करेंगे, हम देखेंगे इसको खा के कि मेरा शुगर लेवल दो घंटे बाद कितना आता है। तो खाने के पहले मैं पहले अपना ब्लड शुगर एक बार चेक कर लेते हैं और फिर दो घंटे बाद दोबारा से चेक करके देखेंगे कि मेरा शुगर लेवल कितना आता है। तो अभी टाइम देख लेते हैं। सबसे पहले अगर मैं आपको टाइम बताऊं तो ग्यारह बज के तेरह मिनट, ग्यारह बज के तेरह मिनट हो रहे हैं अभी, ये देखिए, ठीक है। तो अभी हम अपना ब्लड शुगर चेक करते हैं। तो काफ़ी लोग एक मिस्टेक करते हैं, वो भी मैं आपको बता दूं। ये जो लैंसेट है ये एक ही बार यूज़ करना है, एक ही बार यूज़ करके इसको फेंक देना है। मैंने बहुत सारे पेशेंट को बार-बार एक ही लैंसेट से प्रीक करते हुए देखा है। एक बार लगा देते हैं लैंसेट, उसके बाद उसको चेंज ही नहीं करते हैं। तो अगर आप लोग ये गलती कर रहे हैं, कमेंट करके ज़रूर बताना कि क्या आप भी उनमें से एक है कि एक ही लैंसेट को सालों साल यूज़ कर रहे हैं। अगर कर रहे हैं तो प्लीज़ ऐसा मत करिए। एक लैंसेट को एक ही बार यूज़ करना है। अगर आप एक ही लैंसेट को बार-बार यूज़ करेंगे तो हो सकता है कि आपको इन्फेक्शन हो जाए, हो सकता है कि यहाँ पे आपको दर्द होना शुरू हो जाए, ठीक है। तो इसीलिए एक लैंसेट को एक ही बार यूज़ करना है, ठीक है। आइए इसको हम साइड में रखते हैं और इसको अब लगाते हैं। बहुत ही सिंपल तरीका है इसको लगाने का। बस इसको आपको अंदर ऐसे डाल देना है। अंदर ऐसे डाल के इसको रोटेट करिए, ऐसे रोटेट करिए तो ये निकल जाएगा, ठीक है। इसको हम साइड में रख लेते हैं। अब इसको बंद कर देते हैं। ओके, ये हमने बंद कर दिया। एक बार चेक कर लेते हैं काम कर रहा है कि नहीं। हाँ, बिल्कुल काम कर रहा है, ठीक है। अब ग्लूकोमीटर को भी ऑन कर लेते हैं। एक स्ट्रिप लेते हैं यहाँ से। तो एक स्ट्रिप लेके अब इसको यहाँ लगाते हैं। जैसे ही एक आवाज़ सुनाई देगा आपको, उसके बाद एक ब्लड का ड्रॉपलेट आपको दिखाई देगा, या देख सकते हैं, ये देख रहे हैं। तो इसका मतलब है कि ये तैयार है। अब हम प्रिक करेंगे और चेक करेंगे कि खाना खाने के पहले मेरा ब्लड शुगर कितना है।
और ये काउंटडाउन शुरू हो गया है, ये देखिए। तो अभी आप देख सकते हैं कि 133 है। तो सबसे पहले मैं बता दूं, ये मेरे फास्टिंग ब्लड शुगर नहीं है। 9 बजे के आसपास मैंने दो ऑमलेट खाया था और एक कप चाय पिया था, उसके बाद 133 है। तो ये मेरा फास्टिंग नहीं है, ये रैंडम आप कह सकते हैं। खाना खाने के पहले मैंने चेक किया है, 133 है। ये फास्टिंग नहीं है, ये रैंडम ब्लड शुगर है, ठीक है। तो अभी टाइम देख लेते हैं क्या टाइम हो रहा है। अभी आप देखिए ग्यारह बज के अट्ठारह मिनट हुआ है। तो ग्यारह बज के अट्ठारह मिनट पे मैं अपना नाश्ता शुरू करूंगा, ठीक है। लेकिन आपको ग्यारह बज के अट्ठारह मिनट के दो घंटे बाद चेक नहीं करना है। खाना जब ख़त्म हो जाएगा उसके दो घंटे बाद आपको चेक करना है। मैं बहुत जल्दी जल्दी खाना खा लूँगा, आप लोग धीरे धीरे खाइए, कम से कम पंद्रह से बीस मिनट पच्चीस मिनट समय लगा के खाइए, अपने परिवार के साथ मिल के खाइए। मैं सिर्फ वीडियो शूट करने के लिए खा रहा हूँ। और तीन पराठे मैं आज खाऊंगा। तीन आलू का पराठा है, उसमें मैंने मक्खन ले रखा है, ठीक है, भरता है थोड़ा सा, और एक कटोरी दही, उसके ऊपर एक चम्मच चीनी भी हमने डाला है। तो ये सारे चीज़ मैं खाऊंगा। मैं बहुत जल्दी जल्दी खाऊंगा, लेकिन आप लोग धीरे धीरे खाइए। और जब खाना ख़त्म होगा फिर से एक बार टाइम देखेंगे और देखेंगे कि मेरा शुगर लेवल कितना आता है।
The ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it.
तो दोस्तों मेरा खाना हो गया है, मैंने तीन पराठे खा लिया है। आपने देखा तीन पराठा, आलू का पराठा था, उसके साथ थोड़ा मक्खन था, एक कटोरी दही, उसमें चीनी मिलाया हुआ था और थोड़ा सा बैगन का भरता, ठीक है। ये खा लिया मैंने। अभी मेरा खाना ख़त्म हुआ है। अभी हम टाइम देखेंगे कितना टाइम हुआ है, ठीक है। टाइम देख लेते हैं एक बार क्या टाइम हो रहा है अभी। तो आप देखिए अभी ग्यारह बज के छब्बीस मिनट हुआ है।
ग्यारह बज के छब्बीस मिनट हुआ है, इसका मतलब है अभी से दो घंटे बाद मुझे अपना शुगर चेक करना है, यानी कि मैं तकरीबन डेढ़ बजे के आसपास अपना शुगर चेक करूंगा। डेढ़ बजे शुगर चेक करके देखेंगे कि आज मेरा दो घंटे बाद आलू के पराठे खा के क्या रीडिंग आता है। तो मैं मिलता हूं आप लोगों से दो घंटे बाद। तो दोस्तों एग्जैक्टली दो घंटा हो चुका है, आपको टाइम दिखा देते हैं। अभी मैंने ग्यारह बज के छब्बीस मिनट में अपना नाश्ता ख़त्म किया था, तीन पराठा मैंने आज खाया था। और अभी आप टाइम देखिए, एक बज के सत्ताईस मिनट हुआ है, एग्जैक्टली दो घंटा हो चुका है। ठीक है, तो अभी मैं अपना शुगर फिर से चेक करके देखूंगा कि आलू के पराठे खाने के बाद, तीन आलू के पराठे खाया, उसके साथ दही भी खाया, उसके साथ भरता भी खाया, खाने के बाद मेरा शुगर कितना आता है, आइए चेक करते हैं। तो एक और स्ट्रिप हम निकाल लेते हैं सबसे पहले, ठीक है ना, एक स्ट्रिप निकाल लेते हैं। देखिए भाई कितने मेहनत कर रहे हैं आप लोगों के लिए, ठीक है। और काफ़ी लोग ये समझते हैं कि मुझे डायबिटीज़ है, मुझे डायबिटीज़ नहीं है, मैं कोई दवाई नहीं खाता हूँ। ये जितना भी रीडिंग आप देख रहे हैं ये बिना किसी दवाई के है, ठीक है। और आप देखिए ये ये तैयार हो चुका है, आइए चेक करते हैं। ये मैंने प्रिक किया और ये खून आ चुका है और काउंटडाउन शुरू हो गया है, ये देखिए। और आप देख सकते हैं कि 164 आया है अभी, आप देख रहे हैं 164 है तीन आलू के पराठे खाने के बाद, ठीक है। तो आप देखिए कि आलू के पराठे मैंने तीन खा लिया है, उसके बाद 164 आया है। हालांकि ये नॉर्मल रेंज में नहीं है, ये डायबिटिक रेंज में भी नहीं है। यही मैं लोगों को सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि 164, 170, 180 के नीचे भी रहता है तो आप कह सकते हैं कि आपका ब्लड शुगर जो है रेंज में है। टाइम इन रेंज बहुत इंपॉर्टेंट है। 70 से लेके 180 जो है टाइम इन रेंज है। अगर 70 से लेके 180 के बीच में आपका शुगर लेवल रहता है तो आपको चिंता की कोई बात नहीं है। हालांकि ये नॉर्मल रेंज नहीं है, मतलब ये प्री डायबिटिक रेंज है, लेकिन ये डायबिटिक रेंज भी नहीं है। अगर मेरे को डायबिटीज़ होता तो ये 200 के ऊपर आता। मेरा H B one C six point five के नीचे है, मैं कोई दवाई नहीं खाता हूँ। और तीन पराठा खाने के बाद मैंने कोई एक्सरसाइज नहीं करी, कुछ भी नहीं करी है, सिंपल घर पे ही बैठे रहे। तो अगर आप अपना शुगर लेवल को कम करना चाहते हैं तो खाना खाने के एक डेढ़ घंटे बाद थोड़ा सा आप पैदल वगैरह चल लीजिए, तो उससे देखेंगे कि आपकी शुगर लेवल थोड़ा सा कम आता है, ठीक है। लेकिन तीन पराठा आपको मैं रिकमेंड नहीं करूँगा।
क्योंकि अगर आप तीन आलू के पराठे खाएंगे तो आपकी शुगर लेवल बढ़ेगा, मेरा भी बढ़ता है, लेकिन ये रीडिंग जो है एक दो घंटे बाद फिर ये नॉर्मल रेंज में आ जाएगा। लेकिन जब आप ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट खाते हैं तो आपकी शुगर लेवल बढ़ती है। किसी को भी डायबिटीज़ है, प्री डायबिटीज़ है, तो उसकी शुगर लेवल कम आने में समय लगता है, जिसको दो घंटे में कम आ जाना चाहिए, लेकिन मेरे को या किसी और को थोड़ा समय लगेगा, क्योंकि हो सकता है मुझे भी प्री डायबिटीज़ हो गया है। प्री डायबिटीज़ का मतलब है कि 5.7 के ऊपर, अगर आपकी 5.96 भी अगर आपका एच बी वन सी है तो उसको हम प्री डायबिटीज़ ही कहते हैं, ठीक है। प्री डायबिटीज़ का मतलब <laughs> डायबिटीज़ नहीं है, ना ही इस शुगर रीडिंग से आपको कोई कॉम्प्लिकेशन होगा, तो इससे आपको कोई घबराना नहीं है। लेकिन आपको कोशिश करते रहना चाहिए कि आपकी शुगर लेवल 140 के नीचे रहे तो बहुत अच्छा है, अगर आप 40 साल के नीचे हैं, ठीक है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है तो थोड़ा बहुत आपका शुगर लेवल भी बढ़ेगा, तो कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं होगा। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से भी आपको कुछ ना कुछ अच्छा इन्फॉर्मेशन मिला होगा। कमेंट करके ज़रूर बताना तीन पराठे, आलू के पराठे खा के आपका शुगर लेवल कितना आता है। आपका कमेंट का इंतज़ार रहेगा। मैं मिलूँगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ, तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।